एक्सरसाइज 7.4 राइट सेड़ेट पॉर्शन एस फ्रेक्शन्स देखों यहां पर एक चार सरकल दे हुए हैं इस कोश्चन में इस तरह से अब इस सरकल में कितने पॉर्शन से 1 2 3 4 5 6 7 8 टोटल आठ भाग में इसको डिवाइड किया गया है एट पार्ट में डिवाइड किय गया है और मिसके तीन पार्ट में के गया तो Sabani इसका सेडिंग हो गया इसका स्रक्षन हो गया इसके बाद जो सरकल है उसमें 4-26 निवाइड गया है टोटल 5-6 में तेडिंग क्या गया है उसके बाद वाइड कोशन में 12345 पार्ट में टोटल 8 पार्ट से और फिर 1 पार्ट में सेडिंग तोटल 8 पार्ट में एटिंग क्या है अब हमको लीट में उससे इसे चाहिए और यह ऑडर हो गया और डिसीन गौडर में सिक्सक्तु पहरा लुखेंगे पिर द्थरी राइट को लिखेंगे यह यह चोटे से बड़े रेंज ओगया और यह बड़े से चोटे में एरेंज हो गया है असेंडिंग में और डिसेंडिंग और यह डिसेंडिंग ठीक है तो इसी तरह से question number one का बी को भी बनाना ही one का यह हो गया one का see so that two by six four by six and eight by six and six by six on the number line put appropriate signs between the fractions तो second part का जो question है उसमें पहले बना जैता हूं उसन नमर बी का तोटल nine part में divide क्या गया है square को और उसमें से eight part में setting है फिर one two three four four by nine हो गया फिर one two three three by nine हो गया और उसके बड़ six by nine हो गया अब इसको ascending और descending में एलेंग करना है कि अग्या हो जाएगा सबसे छोटा है three by nine हो उससे बढ़ा है four by nine फिर six by nine फिर eight by nine हो और descending हो जागा कि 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 दी एस सी एन डिसेंडिंग हो जाएगा एड़ बाइन पहले आएगा फिर six by nine आएगा फिर four by nine फिर three by nine ठीक है को सिन नमर सी वान का इसमें देवाए five by six और two by six तो दोनों में कौन छोटा है two by six छोटा है क्योंकि दोनों में नीचे में तो सेम है उपर में यह two छोटा हो रहा है तो five greater हो गया तो greater sign लग गया यह three by six और यह zero तो इसको zero three से छोटा होता है तो यह greater sign हो गया फिर one by six है और six by six है यह six greater हो जा रहा है पिर eight by six है और five by six है यह eight greater हो रहा है यह question number one का पूरा solution हो चुका है है अब question number two compare the following fractions and put a prepared sign question number two कफीजी है हमको compare करना है कैसे compare करेंगे क्रोस multiply method लगा देंगे सबसे इजी पड़ेगा इस से इसको multiply करो इस से इसको तो three into six और यह वाज़ा का five into six यह हो गया 18 यह हो गया 30 यह greater आया that means यह greater होगा ठीक है इस तरह से से इनको solve करना है one by seven फिर one by four तो one से फोर मिल्टिप्लाइब और इस वान से से appropriate sign question number three में question number two के जैसे ही और भी कुछ number लिख लेना है और फिर उसमें sign लगाना है उसमें solve करने का कुछ जरूत नहीं है अपने से करना उसको question number four कि यहां पर दिया है zero by one फिर बॉक्स है और फिर दिया one by one तो zero से one greater होता है यह sign आएगा ठीक है फिर zero by two दिया है फिर बॉक्स है फिर one by two दिया है फिर box 2 by 2 तो 0 से 1 greater होता है तो यहां पर यह साइन लाएगा 1 से 2 greater होता है फिर यह साइन लग जाएगा पिर है 0 by 3 1 by 3 फिर 2 by 3 और फिर 3 by 3 तो 0 से 1 greater है तो यह है पर 0 less than 1 हो गया फिर less than 7 लगा फिर less than 7 लेगा तो इस तरीके से इनको सॉल्ब करना है को से नमबर 4 के और इसमें फिर दिया हुआ है 1 by 6 और 1 by 3 इसमें कौन छोटा है कौन बढ़ा है चेक करेंगे 1 by 6 और 93 में देखो 1 by 6 और 1 by 3 अभी बताया cross multiply method 1 multiply 3 करेंगे और यह 1 multiply 6 तो यह आया 3 यह आया 6 यह greater हुआ तो यह से न लगाएंगे तो जैसे हमनों कौस्चन नमबर 3 को किये थे उसी तरह से कौस्चन नमबर 4 के भी यह सारे a b c d e को solve करना है कौस्चन नमबर 5 में भी वही है how quickly can you do this तो कौस्चन नमबर 5 का देखो 1 by 2 फिर बॉक्स है फिर 1 by 5 इससे यह multiply इससे यह multiply तो फाइव और फाइव और फाइव इस टूजा 12 और फोर त्री यह 12 दोनों दरब 12 वा रहा है तो इक्वाल हो जाएगा तो इक्वाल से लगाएंगे तो इस तरह के से इनको solve करना है काफी एजी कौस्चन से अब कौस्चन नमबर 6 करेंगे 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 झाल नच्वार कि झाल नच्वार कि पेशन करते हैं े अूपले नचियों प्रेज़ प्रेज़ नच्पन प्रेज़ भार्प्रे भाउस तो देखो नवर सिट्स में क्या है ना पहला कोशन दिया है टू बाइंट तो इसको हम लिख सकते हैं तो ऊंजा टू सिक्सराइब वाण बैसीट अच्छ वीका एंसर अरहा है थ्रीवाइं 50 दिया है काटेंग तो आएगा one by five three one साथ सर्फित्र है कि तो फोर टू चारवडा से एक फॉन्टीफ उन्टीफिय फॉर है फिर दी नमबर का सिक्स्टीन वांडेड में पोर पॉत्जाइन्स फॉर्ट फॉन्टीफाब घंडेड ऑन इन इनमबर का टेनवां शिक्स्टी ए तो आया 1 by 6 00 कट गया 1 by 6 एफ का है 15 by 75 तो फिप्टीन फैब चाह सेवेंटी फैब होता है तो आया 1 by 5 जी का हो जाएगा 12 by 60 12 by 60 1 by 5 आया एच नमबर का 16 by 96 यह 6 से कट जाएगा 1 by 6 आया आय का 12 by 75 340 12 325 75 4 by 25 आया तिरे जे नमबर का 12 by 72 है 6 से कट जाएगा 1 by 6 आया है फिर K3 by 18 है 314 317 1 by 6 आ फिर आ पूले जीके एल नमबर का जो है जो है 4 by 25 यह तो कटे काहीं है तो हर एंसर मेना देखो काहीं पर या तो या या फिर फॉर बाइट वन्टी फैप इनको छोड़ कर और कोई नंबर नहीं आया है तो एंसर हो जाएंगे तीन ग्रूप में कि आप वान बैशिक्स किसका किसका है कि ऐसे ग्रूपिंग कर लेंगे कि कि आप कि कि वान बैशीक्स आया है एक अपिए का उसके बाद ह है फिर जे एक इतना का वन बैशिक्स आया है फिर वन बैफाइब किसका किसका है वन बैफाइब आया है बी का और एफ जी एफ जी और और कहीं नहीं है है फिर फॉर बाइट वन बैफ कितना का आया है पॉर बैट वन बैफाइब आया है सी का सब्सक्राइब इसको बाट दिया गया है को सब्सक्राइब सेवन है फाइंट अंसर तुद फॉलोईंग राइट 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 अंडिकेट हाव यूट सॉल्ट दें को सब्सक्राइब इस फाइब बाइब नाइन इक वेल टू फॉल वाइट फाइब यह कोशन पुच रहा है क्या दूनों एक वेल हैं तो हम पहले प्रास मुल्डिप्ले करके देखेंगे फाइब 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 25 और नाइन इंट फॉर थर्टी सिक्स फैल डिाग लगा गया था थीग है तो टोन्टी फाइब भाइब इस नौ्ट इकस टो फॉर बाइ नाइन इस नौट इन उक्स नौड ओंतनरए की अगर एक रीपोल लिखेंगे ने पतोब्ल लिख निए आएग में से तो इस तरीखे से बी सीटी को बनाना को से नमर रेट इला रीट ट्वंटिफाइफ पेज़ेस आफे बूक कंटेनिंग हंडेट पेज़ेस लाइट हरी टू बाइफ आप आप सेम बूक कुरेट लेस फ्रेक्शन अप्वोक या पार्ट अपूक इला रीट इला रीट उट्वंटिफाइफ पेज़ेस पढ़ रही है वन देड मेंसे उसको काटेंग तो तो फ्वंटिफाइफ बहून जा ढ़ा है फुन्टिफाइफ प और ललीता पढ़ रही है ललीता रीड्स वान बाइफाइब टू बाइफाइब तो कौन किसने लेस पढ़ा अभी चेक करेंगे वान बाइफ वॉक्स लगा दो पॉइब फैफ प्रस्स मॉल्डिप्ले करेंगे फाइब ऑन जा फाइब और ये फोर टू जा इट यह कम हो रहा है यह कम हो रहा है वन वेपोर कौन है ला तो लिखेंगे देरफोर इला एट्स लेस्स बस ठीक है पॉसर नमर नाइन रफीक एक्सरसाइज़ फोर थ्री बाइफ ऑफ और वायल रोहित एक्सराइज पो थ्री बाइफ पॉर फोर फन आवर वो एक्सराइज फॉर लॉंगर तो कॉसर नमान नाइन में भी है चेक कर लेंगे से क्रॉस मॉल्लिप्लाइब करके 3 by 6 और यह 3 by 4 प्रॉस मॉल्लिप्लाइब करेंगे 340 12 36 18 18 जादा हो रहा है तो 3 by 4 गेटर हो रहा है देरफोर रोहित एक्सेस्ट फॉर लोंगर लॉओ नॉर जागा रोहित एक्सेटो ओर लोंगर तैम कोसे नमेर टेन इन एक्लास ऑफ 25 ए इन एक्लास ए Оफ 25 तुदेंट्स 20 पाश्ट इच्टी पर्सक्क्लाइब more marks in another class B of 30 student 24 past with 60% or more marks तो दोनों क्लास कम पहले fraction निकाल लेते हैं पुछ रहा है कि which class was a greater fraction तो थीक है 20 पास किया है 25 में से और यहाँ पर 24 पास किया है 30 में से cross multiply करेंगे 13 to 20 करेंगे तो 600 and 25 into 4 करेंगे तो भी कितना एगा 150 यह भी 600 आजा रहा है तो इकोल हो जा रहा है तो दोनों क्लास का जोए परफॉर्वेंस इकोल होगा in which class was a greater fraction of students इन वो तो लिखना बोथ क्लास have same result जएब करो दो दो प्तफ मान scar वे मान करेंगेग्स इको by वाल दो नहीं अवार्वי करेंगे शुझग का और यह दो रहा है और शुद ग्टेश Lehr दे वाले दो दो बन का जो मुटेंगे थादा ह affirmação झाल झाल